नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप live cities देख रहे हैं। देखिए, लोकसभा का चुनाव इसी वर्ष होना है, तमाम लोग तैयारी में भी जुट गए हैं। इंडिया गठबंधन के लोग सीटों का बंटवारा भी कर लिए और अब जो प्रत्याशी हैं उनका नाम का भी घोषणा हो रहा है। देखिए, Congress पार्टी ने List जारी कर दी है, किनको कहां से टिकट मिला है वो पूरी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं। देखिए, पिछले दिनों बिहार में तमाम जो इंडिया गठबंधन के नेता हैं वो बैठक किए थे और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस किए थे। उसके बाद तमाम वो जानकारी साझा की गई थी लोकसभा के चुनाव को लेकर के कि कौन से दल के लोग कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, कौन से दल के लोग कहां से उम्मीदवार रहे होंगे, पर उसका जो घोषणा है वो अब किया जा रहा है। देखिए, इंडिया गठबंधन के अंदर बिहार में 26 सीट पर आरजेडी के लोग चुनाव लड़ेंगे और 9 सीट पर Congress के लोग चुनाव लड़ेंगे। पर Congress ने पहली सूची जारी कर दी है, यानी कह सकते हैं कि पहले List Congress की आ गई और उस List में 3 उम्मीदवारों का नाम है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, 3 लोगों पर Congress ने मोहर लगा दिया है। ये 3 जो लोग हैं उनके List में नाम आई है और 3 लोगों का नाम फाइनल हो गया है। ये 3 प्रत्याशी चुनावी मैदान में होंगे। हालांकि 6 लोगों का List अभी भी आना बाकी है, क्योंकि Congress पार्टी बिहार में 9 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, जिसमें 3 सीटों का उम्मीदवार चयन कर लिया गया है। कहां से कौन है वो भी हम आपको बताने जा रहे हैं कि कहां कहां के जो उम्मीदवार हैं वो Congress पार्टी फाइनल कर लिया। देखिए, आपके स्क्रीन पर वो List चल रहे होंगे जिसमें तमाम लोगों का नाम है, कई राज्यों का नाम है, पर हम बात कर रहे हैं बिहार का। देखिए, बिहार में Congress पार्टी को 9 सीट दिया गया है चुनाव लड़ने के लिए, उसमें 3 सीटों का जो प्रत्याशी हैं उनका चयन कर लिया गया है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि जिसका इंतजार था, जिसका लोग इंतजार कर रहे थे बेसब्री से कि Congress पार्टी के कहां से उम्मीदवार कौन होंगे, 9 सीट मिला था, गठबंधन में तकरार भी देखने के लिए मिल रहा था, पर अब वो List आ गया है। 3 लोगों पर Congress के आला कमान ने मोहर लगा दिया है और वो 3 प्रत्याशी का नाम हम आपको बताने जा रहे हैं कि कहां से कौन चुनाव लड़ने वाले हैं। देखिए, किशनगंज मोहम्मद जावेद, देखिए पहले भी वर्तमान में भी वो किशनगंज से सांसद हैं मोहम्मद जावेद, उनकी नामों पर फिर से कांग्रेस पार्टी ने सहमति जताई है और किशनगंज की सीट मोहम्मद जावेद को दिया गया। देखिए, कांग्रेस पार्टी से एक लौते सांसद हैं बिहार से मोहम्मद जावेद, यानी कह सकते हैं विपक्ष में एक ही सांसद पिछले बार विजय हुए थे, वो कांग्रेस पार्टी के थे और वो मोहम्मद जावेद थे। देखिए, उनको फिर से कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया है और फिर से उनको उम्मीदवार बनाया गया है। देखिए, बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, मोहम्मद जावेद के नाम पर फिर से एक बार कांग्रेस पार्टी ने मोहर लगा दिया है। दूसरी नाम हम आपको बता रहे जा रहे हैं, भागलपुर। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, भागलपुर की सीट कांग्रेस पार्टी को गई थी और वर्तमान में जो विधायक हैं Ajit Sharma को टिकट दिया गया है भागलपुर से। देखिए, भागलपुर से अब चुनावी मैदान में कांग्रेस के प्रत्याशी Ajit Sharma होंगे। देखिए, आप अपने स्क्रीन पे वो लिस्ट भी देख रहे होंगे कि किस तरीके से जो तमाम लोग हैं उनकी नामों का जो घोषणा है वो कर दिया गया है और भागलपुर से Ajit Sharma को सिंबल दिया जाएगा। Ajit Sharma चुनावी मैदान में होंगे और Ajit Sharma भागलपुर से कांग्रेस का झंडा बुलंद करेंगे। देखिए, Ajit Sharma बड़ा नाम है, पहले कह रही थी कि उनकी बेटी चुनावी मैदान में होंगी अगर पार्टी सिंबल देती है तो, पर Ajit Sharma के नाम पर मोहर लग गया है और चुनावी मैदान में अब Ajit Sharma होंगे, भागलपुर से उम्मीदवार होंगे। देखिए, जो कांग्रेस के नेता हैं, जो कांग्रेस के आला कमान है, वो Ajit Sharma के नाम पर सहमति जता दी है। कटिहार की बात करें, देखिए कटिहार, कटिहार से Tarique Anwar को सिंबल दिया जाएगा। कटिहार लोकसभा क्षेत्र से Tarique Anwar उम्मीदवार होंगे। देखिए, सबसे बड़ी खबर हम आपको पहुंचा रहे थे किस तरीके से कांग्रेस ने तीन नामों पर मोहर लगा दी, एक मोहम्मद जावेद, Tarique Anwar और Ajit Sharma. देखिए, Ajit Sharma कद्दावर नेता है, विधायक है, पूर्व में कांग्रेस पार्टी के विधायक दल के नेता भी रह चुके हैं। कई लोगों का नाम गया था जिसमें Ajit Sharma के नाम पर मोहर लग गई है। देखिए, तमाम जो क्षेत्र थे उससे तीन-तीन नाम का लिस्ट मांगा गया था, उसमें Ajit Sharma का भी नाम था और Ajit Sharma के नाम पर मोहर लग गई। और जिस तरीके से Tarique Anwar को टिकट दिया कांग्रेस पार्टी ने, देखिए Tarique Anwar के कंधे पर भी अब जिम्मेवारी बढ़ गई है। Tarique Anwar चुनावी मैदान में होंगे, कटिहार से सिंबल मिलेगा कांग्रेस पार्टी का और Tarique Anwar भी जो चुनावी मैदान होगा उसमें उतरेंगे। देखिए, एक तीन नामों पर सहमति जती है। एक मोहम्मद जावेद, जो कि वर्तमान में कांग्रेस पार्टी से बिहार के एक लौते सांसद हैं। देखिए, पिछली बार चालीसों सीट पर चुनाव हुई थी, तमाम लोग अपने अपने दल के प्रत्याशी उतारे थे, पर विपक्ष की बात करें यानी इंडिया गठबंधन की, उस समय महागठबंधन थी, उस समय एक सीट केवल निकला था, वो भी कांग्रेस पार्टी के लोगों ने निकाला था और वो सीट मोहम्मद जावेद की थी। और अब एक बार फिर से मोहम्मद जावेद को टिकट दिया गया है। देखिए, तमाम जो तस्वीरें हैं वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए, एनडीए ने पहले ही अपने तमाम जो लोग हैं उनकी नामों की घोषणा कर दिया है। अब लालू यादव भी कई लोगों को सिंबल दे रहे थे, पर कांग्रेस पार्टी के आला कमान जो बड़े नेता हैं उनका भी अब सहमति बनने लगा है। उन लोग भी अब अपनी प्रत्याशी को मैदान में सामने कर रहे हैं। अब देखने वाली बात होती है कि कौन से दल के लोग कितने जीतते हैं। बिहार में 40 लोकसभा की सीट है, जिसमें वर्तमान में उनचालीस सीट एनडीए के पास है, यानी कह सकते हैं उनचालीस सीट पर एनडीए के लोगों ने जीत दर्ज की थी और एक सीट पर कांग्रेस पार्टी के लोग जीत दर्ज किए थे। उसमें जो हमने आपको सबसे पहला नाम बताया मोहम्मद जावेद का, वही एक सीट कांग्रेस पार्टी की खाते में गई थी। आरजेडी का खाता भी नहीं खुला था। इस बार देखने वाली बात होगी क्योंकि तमाम लोग मैदान में हैं। लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य भी मैदान में होगी। वर्तमान में किस तरीके की परिस्थिति बन रही है वो भी हम आपको अब तक अवगत करवा रहे हैं, लगातार अपडेट दे रहे हैं live cities के माध्यम से। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे Facebook पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।